नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या सच में Berberis Aquafolium आपको गोरा बना सकती है या नहीं बना सकती है, इसका पूरा सच में बताऊंगा, क्योंकि YouTube पर काफी सारे डॉक्टर्स बोल रखे हैं कि यदि आपको गोरा होना है Berberis Aquafolium ले लो, पिंपल्स हो रहे हैं Berberis Aquafolium ले लो, पिंपल्स के दाग रह गए हैं, एक्ने के स्कार्स रह गए हैं, Berberis Aquafolium ले लो, तिल की प्रॉब्लम है, मोल्ड्स ज्यादा हो रहे हैं, Berberis Aquafolium ले लो। काफी सारी प्रॉब्लम्स में जहां पर ब्लैकनिंग हो गई है, हाइपर पिगमेंटेशन हो गया है, तो वहां पर Berberis Aquafolium रिकमेंड की जा रही है। यूट्यूब पर काफी ज्यादा ये फैला हुआ है। तो आज मैं पूरा सच्चाई आपके सामने क्लिनिकली बताने वाला हूं कि क्लिनिक पर क्या सच में आप लेते हो तो प्रैक्टिकली क्या पॉसिबिलिटीज हैं कि आप इससे गोरे हो जाओगे। तो पूरा वीडियो जरूर देखिए, बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है और आपको पूरी सच्चाई मैं जरूर बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिए। अभी तक चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन दबा के जो है ऑल पे जरूर सिलेक्ट कीजिएगा। इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो जरूर कीजिए। फ्री Consultantion चाहिए तो आप मेरे लाइव क्लिनिक पर जुड़ सकते हैं जो डेली रात को साढ़े आठ बजे होता है, और पेड और प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है seven double eight double zero seven five one seven five. दोस्तों Berberis Aquafolium जो है आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छी दवाई है, पर किन केस में ये काम आती है, क्या हंड्रेड परसेंट इसके रिजल्ट हैं या नहीं है, काफी ज्यादा व्यक्तियों के अंदर जो है उत्सुकता बनी हुई है कि सर मुझे बताइए कि Berberis Aquafolium ही क्या एकमात्र ऐसी दवाई है Homoeopathy में जो गोरा कर देती है। तो आपको मैं ये बोलना चाहूंगा नहीं, Homoeopathy में आपकी स्किन को ग्लो करने के लिए, आपको गोरा करने के लिए, आपके पिंपल्स के स्कार को हटाने के लिए अलग अलग मेडिसिन अलग अलग पेशेंट के लिए हो सकती है, जो Homoeopathy की इंडिविजुअलाइजेशन के बेसिस पर होती है, case to case medicine vary करती है। क्योंकि Homoeopathy एलोपैथी जैसी नहीं है कि आपने फलाना दवाई ली तो फलाना हो जाएगा, है ना। बट यदि आप पे जो है प्रॉपर ट्रीटमेंट किसी भी डॉक्टर से लेते हो और आपकी पूरी प्रॉपर केस टेकिंग होती है, आपकी प्रॉब्लम कब से है, कितनी पुरानी है, क्या क्या ट्रीटमेंट आपने लिया है, आपकी हिस्ट्री क्या है, फैमिली हिस्ट्री क्या है, ये सारी चीजें देखने के बाद में होम्योपैथिक डॉक्टर आपको similimum medicine, correct medicine prescribe करता है और उससे आप ठीक हो जाओगे। अब रही बात Berberis Aquafolium की, तो देखिए Berberis Aquafolium हर किसी को गोरा नहीं कर सकता है, ये जरूर ध्यान रखिए। यूट्यूब पर काफी सारे व्यक्ति बोल रहे हैं कि दस बूंद पीजिए गोरा हो जाइए, भाई ऐसा नहीं है।
दस बूंद पीने से यदि गोरा हो जाता तो पूरा भारत जो है, पूरा इंडिया जो है, वो ऐसा लगता है जैसे हम अमेरिका में आ गए हैं। सबको दस बूंद पिला दो, सभी अमेरिका या रशिया जैसे हो जाएंगे, गोरे गोरे हो जाएंगे। या तो फिर वो जो खुद डॉक्टर बोल रहा है वो खुद ही अपने को और अपने घर वालों को दे देता और फॉरेनर बन जाता। ऐसा नहीं है, Berberis Aquafolium हर किसी को गोरा नहीं कर सकती है। यदि सिम्टम मिलते हैं तो बिल्कुल इसके रिजल्ट काफी अच्छे हैं। ऑर्गेनोपैथी के रूप में यदि हम देखें कि कैसे एज सप्लीमेंट, एज जो है इन जनरल मेडिसिन की यदि हम बात करें तो जी हाँ, इन जनरल मेडिसिन में स्किन की ग्लो के लिए अच्छी मेडिसिन है। पर कब अच्छी मेडिसिन है? जब आपको हाइपर पिगमेंटेशन हुआ हो due to sun exposure, due to pimples, या फिर आपको बहुत ज्यादा तनाव के कारण ब्लैकनिंग हुई है, तो ये बहुत अच्छी दवाई साबित होती है। मैं आपको बताता हूँ Berberis Aquafolium, मेरे पास ये Berberis Aquafolium जो है मदर टिंचर में है और एनएल न्यू लाइफ कंपनी की है। देखिए, इसको यूज करने का तरीका आप सभी को पता होगा, लास्ट में बताऊंगा, हालांकि यदि आपको पता ना हो तो। बट इसके सक्सेस रेट की बात करूं तो यदि सौ व्यक्ति इसको लेते हैं तो पचासी परसेंट व्यक्ति ही, मतलब पिचासी परसेंट लोग ही इसका रिजल्ट पा सकते हैं, पंद्रह प्रतिशत को रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो जो डॉक्टर बोलते हैं कि दस बूंद पी लो गोरे हो जाओगे, बात मत मानिएगा, क्योंकि दस बूंद पीने से कोई गोरा नहीं होता है। ठीक है, ये एक्सटर्नली इंटरनली दोनों अच्छा काम करती है, और कैसे काम करती है वो यदि आप समझ गए तो फिर सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। Berberis Aquafolium जो है मेलेनोसाइट्स को तो कम करती ही है, मेलेनिन पिगमेंट को तो कम करती है, ठीक है, मानते हैं, पर ये एज अ ब्लड प्यूरिफायर भी है। यदि आपको ब्लैकनिंग हो रही है खून में गंदगी के कारण, आपको टॉक्सिन्स है, आपको पिंपल्स में सेप्टिकेमिया की प्रॉब्लम हो गई है, और आपको हमेशा जो है आपकी, आप बीमार पड़ते रहते हैं, उस कारण से डार्क सर्कल्स हो गए हैं, पेट साफ नहीं रहता है, उस कारण से कब्ज के कारण जो टॉक्सिन्स बनते हैं उस कारण से पिंपल्स हो गए हैं, उसके लिए बहुत अच्छी दवाई है। तो यदि मैं बात करूं, आपको इन शॉर्ट बताऊं तो Berberis Aquafolium बिल्कुल काम करती है, पर पचासी परसेंट ही इसके रिजल्ट हैं। आप इसको कोई रामबाण औषधि मत मानिए कि आपने बस दस बूंद ली और आप गोरे हो गए, ऐसा नहीं होगा। जब तक आप किसी चिकित्सक से पूछ करके ये दवाई नहीं लोगे तब तक आपको अच्छे रिजल्ट मिले या ना मिले इसका कोई भी नहीं बता सकता है, क्योंकि आपकी जो डिजीज है, आपको किस कारण से ब्लैकनिंग हुई है, कालापन किस प्रकार से हुआ है, कैसे हुआ है, वो सुने बिना, वो जाने बिना दवाई काम नहीं करेगी। तो आशा करता हूं आपको ये जेन्युइन ऑथेंटिक नॉलेज समझ में आया होगा। यदि समझ में आ गया है तो लाइक कीजिए, नहीं समझ में आया तो कमेंट कर सकते हैं। साथ में इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाइए। फ्री Consultantion के लिए आप मेरे लाइव क्लिनिक से जुड़ सकते हैं। डेली रात को साढ़े आठ बजे होता है, आप जुड़ करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं और पेड और प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है seven double eight double zero seven five one seven five. दोस्तों आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। इसको लेने का तरीका मैं बता देता हूं। यदि आपको ब्लैकनिंग हुई है ड्यू टू सेप्टिकेमिया, मतलब आपके खून में यदि गंदगी है उस कारण से आपको ब्लैकनिंग हो जाती है, या फिर आपको जो है पिंपल्स के कारण काले धब्बे हुए, तब ये काम करेगी। यदि एक्जिमा हो गया है, यदि जो है सनबर्न हुआ है और बहुत ज़्यादा आपको पूरे शरीर पे, पूरे चेहरे पर ब्लैकनिंग देखने को मिल रही है, तो फिर आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट लेने की आवश्यकता है, क्योंकि वहां पर हो सकता है नेट्रम्यूर काम आ जाए, ग्रेफाइटिस काम आ जाए, आयोडम काम आ जाए। काफी सारी रेंज ऑफ मेडिसिन है जो आप लोगे तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कोई भी दवाई पी करके अच्छे रिजल्ट की उम्मीद मत कीजिए, क्योंकि Homoeopathy ऐसा नहीं है कि फिक्स है कि Berberis Aquafolium गोरा कर देगी। जैसा मैंने बोला, यदि ये गोरा करने में समर्थ होती सभी को, तो फिर India जो है सभी को दस दस बूंद पिला देते हम लोग और सभी गोरे हो जाते और India फिर अमेरिकन लोगों, India में अमेरिकन लोग रहने लग जाते। तो ऐसा नहीं है। 55% मैंने इसके सक्सेस रेट देखे हैं, दूसरे के हो सकते हैं, मैं, मैंने, मैंने अपना ओपिनियन बताया है। आ, लगभग 85%, सॉरी 85% इसके रिजल्ट है। Thank you so much देखने के लिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। लेने का तरीका <laughs> दस बूंद नहीं लेना है आपको, इसकी बीस बूंद आधे कप पानी में डाल करके सुबह दोपहर शाम रात दिन में चार से पांच बार आप लेंगे तभी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। Thank you so much देखने के लिए। Bye bye and take care.